आप आगर खुद का फॉर्म्मिला बनाना चाहते हैं आप अब माया हुआ चाहते हैं कि आप अपना पौर्टर टू है quarter 2 में sell 30 है अब मुझे इसका growth निकालना है तो मुझे growth का formula लगना है वी वी में तो developer type में जाए विजब इसमें क्लिक किजिए इसका shortcut F11 भी होता है इसमें आए insert किजिए modules को और फिर इसमें आप लिखिए function और जैसे कि मैंने जी आर का formula दे दिया इसमें हमने बोल दिया कि q1 as a कुछ भी दे सकते हैं हमने long दे दिया और comma हमने बोला q2 as a also long और फिर यहां पर हम करते हैं कि dim r as a result के लिए as a double को कि इसमें होगा उसके बाद हमने लिखते हैं आर इकोल टू ब्राइकेट में q2 minus q1 divided by q1 इसका होता है तो हम इसको डिवाइट कर दिया बद रिजल्ट चुआएगा टेश्में में आएगा तो हम यहां पर एक बार इसको एक बार लागा के देखिए फिर्स को हम फॉर्सेंटेज की बीए कनवर्च कर लेंगे तो यहां पर जाएगा जी आएगा फॉमला हम सेलेक करें q1 को को सेलेक करें q2 को q1 q2 को कि यहां पर गलत डल गया है तो रिजल्ट जीरो आया क्योंकि हमने आप साइन नहीं किया यहां में लिखना होगा यहां पर कि जी आर इक्वल टू और इसको यहां से यहां से स्टॉप कीजिए और इसमें डवल क्लिक कीजिए और रिजल्ट आपके सामने है इसको परसंटेज में कनवर्ट करने के परसंटेज के सेंबल लगा दिए